हेलो एंड वेलकम माई डियर सोल पामली कैसे हो आप सब आशा करती हूँ आप सबी अपने घरों में खुश होंगे और अपनी फैमिली के साथ सुख्षित होंगे आज की रीडिंग होगी बहुत ही खास देखते हैं मैसूस करते हैं कि आखिरकार आपके पर्सन की करेंट फीलिंग क्या है क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन क्या चल रहा है आपके पर्सन के दिमाग में बहुत तो के लिए तो मैं देख रही हूँ टाइम चेंज हो रहा है आपके person की energy क्योंकि आपके energy तो ऐसी है जहाँ पर ऐसा लगता है कि आप चाहते हो कि कुछ positive हो जो एकाद जो stuck energy है वो दूसरी energy में बदले और आप चाहते हो कि कुछ जो चीजे है न पुरानी चीजे वो खतम हो finally पर यह सारा कुछ आपके person की energy पर depend करता है कितना वो action लेना चाहते हैं कितना वो अपना efforts डालना चाहते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की reading थोड़े बहुत changes है because I am shifting और I hope आप मुझे प्यार देंगे reading आते ही देखेंगे click करके ठीक है और थोड़ा सा team भी change हो रही है तो थोड़ा सा changes आएंगे ओके thumbnail में या फिर कुछ भी पर आपको बिल्कुल click करके देखने आते ही तो देख लेजिए किस तरीके से अगर आपको reading मिस भी हो जाना तो चैनल पर आके देख लिया करो खुदी sometimes it happens कि notification नहीं आती देखो पहली बात तो यह ऐसा लग रहा है कि कोई celebration हो रहा है आपके घर पे या आपके आसपास क्योंकि हो सकता है जन्मास्ट में आने वाली है उसके excitement हो ठीक है मैं देख रही हूँ जैसे जैसे जन्मास्ट में आ रही है न आपके मन में कहीं न कहीं भले ही वो चीज़ चीज़ हो रही हो चाहे नहीं हो रही हो मन में कहीं न कहीं ये चीज़ चल रही है ये चीज़ आ रही है कि कुछ तो positive होने वाला है काफी time से ऐसा आपको लग रहा है Am I right? comment section में लिखो positive मैं समझ जाओंगे आप क्या कह रही हो कुछ न कुछ positive changes आने वाले हैं जिसके विज़े से आपको भी लग रहा है कि हाँ शायद इस वार बात बन जाएगी लग रहा होगा आपको है ना definitely लग रहा होगा और आपको ये भी लग रहा होगा कि कुछ न कुछ करके न आपकी person से बात हो ही जाएगी आपको visible हो जी आपको visible है तो ऐसा लग रहा है कि आपके जो efforts से और आपके जो intuition है वो खाली नहीं जाएगी अब एक चीज बता दूँ ऐसा लग रहा है न कि आप अपने person से ज़ादा उन लोगों पर ज़ादा खफा हो कारण रहे हैं आप दोनों की separation का जिनकी वज़े से ये सारी दिक्कते जिनकी वज़े से ये सारी problem आपको face करनी पड़ रही है आप इसको लेके बहुत ज़ादा चिंता में हो आपको ऐसा लग रहा है कि चीज़े ठीक नहीं हो रही है क्यों नहीं हो रही है इसलिए नहीं हो रही है क्योंकि ये जो person है इन्होंने third party की बात को सुना है third party की हां में हां में लाई है आपको गुस्सा तो बहुत आता है लेकिन आप कुछ कर नहीं सकते क्योंकि आप चाहते नहीं अपना गुस्सा निकालना क्योंकि आपको भी पता है कि गुस्सा वहाँ निकाला जाता है जहाँ पे कुछ बोलने का या कहने का कुछ फायदा हो जहाँ पे कोई benefit ही नहीं है तो वहाँ पे गुस्सा निकाल के क्या फायदा ठीक है आपने इसलिए इस person को कहना छोड़ दिया है अब इनकी hidden energy पता है क्या बोल रही है अब इस person को भी न दिखाई देने लगाया कहीं न कहीं कि third party को खोशी सी हो रही है बहुत खोशे third party आपको अलग करके ऐसा लग रहा है दुनिया भर की न सारी खोशिया मिल जाती है वही चीज आपके person के साथ हो रही है आपके third party जो हैं आपके person के life में ठीक है और ऐसा नहीं है यह कोई अंजहन है यह बहुत करीबी है मैं बताती हूँ क्यों ऐसा हो रहा है कहीं ना कहीं यहाँ पे ऐसा हो सकता है उन लोगों ने किसी और को सोच रखा हो आपके person के लिए और आप बीच में आ गए हो तो इनसे ना मतलब देखो प्यारे कैसी चीज है लोग बहुत खुश होते हैं कि चलो ऐसा हो रहा है पर कुछ लोगों से ये चीज बरदाश नहीं होती बात ही है कुछ लोगों से ये चीज बिल्कुल भी बरदाश नहीं होती तो इसी चकर में लोग एक दूसरे का नुकसान करने के लिए निकल जाते हैं वही चीज आपके person के साथ हो रही है ठीक है ना ये चीज जान लो कितना जादा आगे जाने वाला था इसमें कितनी सारी चीज़े हो सकती थी आप दोनों husband wife बन सकते थे आपके family होती बच्चे होते, काफी सारे plan थे एक साथ, परिवार खुश रहता आपके person खुश रहते, इतना नहीं देखते बस करना है तो करना है किसी भी तरीके से ये energy बहुत जादा disturbing नजर आ रही है और ये चीज़ आपको बहुत जादा तकलीब देती है, आपको पते सबसे जादा बुरा किस बात का लगता है सबसे जादा आपको बुरा इस बात का लग रहा है कि बाकियों का तो छोड़ो पर आपके person ने आपकी नहीं सुनी, ये चीज़ आपके लिए बहुत जादा अटपटी है बहुत जादा अटपटी है आपके person ने आपकी बात को नहीं माना ये चीज़ आपको बहुत परिशान करती है तो एक तरीके से ऐसा लगता है कि मैं भी इनकी क्यों ही मानू, अब रियूनियन हो के क्या ही हो जाएगा, जब एक टाइम था ने, परिक्षा के घड़ी होती है, उसी टाइम से तो गुजरना होता है दोनों को, क्या सही, क्या गलत, किसने किसकी बात मानी, किसने किसकी बात नहीं मानी, situation क्या थी, हमारी understanding क्य आ रही, तो आपको लगता है, यह relationship एक big failure है, ठीक है, in terms, जहां पर परिक्षा की घड़ी आती है, जहां पर एक फैसला लेना होता है, कि क्या सही है, क्या गलत है, आपको लगता है, यह रिष्टा fail हो चुका है, किस-किसको ऐसा लगता है, लिखिये fail, तो आपको यह भी अभी ही तो मौका था ना, यह करने का, अभी ही तो मौका था ना, यह, you know, कैसे बताओं, अभी ही तो मौका तक दूसरी की बात को सुनने का, समझने का, फिर साथ में आगे बढ़ने का, तो आपको लगता नहीं है, कि रिष्टा इतना ज़्यादा मजबूरत है, दूसरी त के वाजी की किसकी वज़े से हम दोने अलग हो गए हैं और सिर्फ एक ही वज़ा है जिसकी वज़े से मिल सकते हैं देखो आपके परसन के मन में अभी दो चीज़े चल रही है या तो यह कोशिश कर रहे हैं जाएं थर्ड पार्टी से बात-बात करके आपकी मुलाकात करके आपको हीलिंग देने की कोशिश कर रहे हैं जैसे कहते हैं एक पॉइंट पर मैसूस होता है कि अगर यह चीज मेरे साथ होती तो मेरा कितना ज़्यादा दिल दुपता वह चीज मैंने किसी और के साथ किया है तो मैं गुनेगार हूं चीज़ों को सही करने की कोशिश दूसरी चीज़ और यह परसन ज़्यादा किसी को बोलते नहीं है लेकर मुझे ऐसा लगता है कि थार्ड पार्टी को उन्होंने बोल दिया है थार्ड पार्टी के मुझे बोल दिया है कि तुमने बहुत गलत किया है तुमने मुझे और मेरे परसन को अलग करवाया है जी हा जिसे कहते ही निया, वैसे इंसान कुछ नहीं बोलता, किसी चीज़ पर ध्यान नहीं देते, पर जैसी इनको एक टाइम पर लगता है ने, कि यहां पर तो सुनाने की जरूरत है, तो वहाँ यह पकड़के सुना देते हैं, यही एनरजी है, यही एनर्जी है, बहुत डीप फि लगी है बहुत तेज भूग लगी है आसपास सब के पास खाना पर वो एक हिम्मत नहीं जुटा पारा है मतलब सोचो किस तरीके की तरड़प है जब देख रहा है कि सामने खाना है उससे मेरी भूग मिट सकती है पर वो इनसान इतना सक्षम नहीं है इतनी जादा इन्होंने गलतियां किये क्योंकि जब इनका टाइम है थे उन्होंने भी हो सकता है किसी हो खाना ना दिया हो तो यह चीज मन में मन में ना इनको एक तरीके से रोकती है आगे जाने से कि मेरे साथ भी यही हुआ तो मेरे साथ भी यही कर दिया तो यह डर होता है इनसान का वो सबसे तो आपको हमेशे एक दर रहेगा और रहता भी है कि इनका कोई वरोसा नहीं है कभी भी कुट करके चले जाएंगे बीच में तो ये परसन ना बताना चाहरे हैं कि यार ऐसा नहीं है जो तुम सोच रहे हो वैसा बिल्कुल भी नहीं है मैं भी नहीं हूँ पर वो हालात ऐसे थे मुझे ऐसे बढ़का दिया गया मुझे पे इतना जदा प्रेशर था और मुझे लगा कि हमारे फ्यूचर के लिए यही ठीक होगा कि साथ में नहीं तो अलग-अलगी सही तो ये परसन बोल रहे हैं कि हाँ ये अपने वादों से मुक्रे हैं और सबसे शर्मनाक, सबसे गंदी हरकत इन्होंने किया है आपसे बात करनी बंद करके, ये सब दिल में इनके छुपा हुआ है, जो कि ये चीज बतानी रहे हैं बहुत भारी दिल है, बहुत ही भारी ये बस उसी से हो जाए और किसी से चाहे हो ना हो इनकी दुख का कारणी यह है ये भी मानते हैं कि इनकी पूरी लाइब पूरी हसी, फूर्टफुल इसलिए नहीं हो पा रही है क्योंकि इन्होंने गल्ती की है बहुत गल्ती की है दिल दुखाया है, आपको रुलाया है हो सकता है और हाँ, ये भी चीज उनको पता है कि इस ब्रेक अप के बाद आपके करियर का, फामली का बहुत ज़दा लॉस हुआ है इन्होंने देखा है किस तरीके से आप इनके लिए ना फामली के खिलाफ भी खड़े हुए हो जूट जाट बोलकर भी इनसे मिलने आए हो इनको आपने हमेशे प्रोटेक्ट करने की कोशिश किया है दूसरी चीज सबसे बड़ी बात ये नज़र आ रही है आपने कभी भी इनके जो बहुती सीक्रिट बात है वो कभी भी किसी और को नहीं बताए कभी भी किसी और को नहीं बताए किसी को भी नहीं बताए पर इन्होंने आपकी बहुती एक परसनल बात है वो आउट की है गुसे में ठीक है बदले की भावना में इन्होंने वो चीज किसी और को बताए किसी और के सामने गुसे में बोली है जो चीज आपके पास घूम कर आई है जो चीज किसी और को बताने की नहीं थी चाहे वो आपके परसनल हेल्थ से रिलिटेड हो चाहे वो family से चाहे वो finances से related हो कही ना कही इन्होंने ये चीज बहुत गलत करी है तो आपको लगता है कि रिष्टे में आपके साथ विस्वास घात हुआ है बहुत ज़्यादा विस्वास घात हुआ है मानते हो कि नहीं comment section में लिखो cheating एक तो third party की मानना आपके secrets out करना बीच में छोड़के जाना मतलब क्या क्या नहीं हुआ हजार चीज़े अभी और गिनवा सकती हूँ एक तो सबसे बड़ी आपकी ये है शिकायत कि आप you know इन्होंने कभी action नहीं लिया अभी तक अभी तक चुपी बनाई रखी है तो आपको मन में ये आता है कि क्या ये मेरावेट कर रहे हैं कि मैं जब आऊं तो तब ही आएं आता है कि नहीं मन में है ना इनकी hidden energy है ठीक है ये बोल रहे हैं कि मैंने गलत लोगों के साथ गलत फैसला लेके गलत चीज़े बता दिया जो कि मुझे नहीं बतानी चाहिए थी इस चीज़ों को conceal करके रखना चाहिए था क्योंकि ये जो चीज़े हैं ये बहुत personal चीज़े हैं ये दो लोगों के बीच में रहनी चाहिए थी सकती से ठीक है ये रेडिंग यहीं तक रखती हूँ इससे पहले कि मुझे लग जाए ठीक है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रेडिंग का लिंक है देखे जरूर से जाईएगा कोई भी लोग फीडबैक मिस मत कीजिएगा एक लाइक तो छोटा सा आप प्यारा सा कर ही सकते हैं जल्दी से अपने अटेंडन्स लगा दीजिए मिलोंगे अगली रेडिंग में एक नियू नटजी के साथ तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू लव यू आल टेक केर और बाई भाई